तो बच्चों फाइनली 75 परसेंट क्राइटेरिया के ऊपर आपका एक मेजर अपडेट आ चुका है। जैसा कि आप सबको पता ही है कि Bombay High court में इसकी hearing चल रही थी एंड इनफैक्ट आज उसकी hearing डेट भी थी। तो वहाँ से मेरे ख्याल से जो भी पॉइंट्स निकल के आए हैं वो इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि मैं जो भी आपको बताने वाला हूँ उसका सोर्स क्या है। तो बेसिकली ये आर्टिकल छपा है लाइव लॉ डॉट इन पे, जहाँ पे क्लियरली लिखा है कि JEE Main why seventy five percent criteria in twelfth mandatory है ना। ये पूरा आर्टिकल पॉइंट बाय पॉइंट यहाँ पे इन्होंने बहुत अच्छे से सारे पॉइंट्स डिस्कस भी कर रखे हैं। अब ये सारा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कि एक्चुअली हुआ क्या है। तो बेसिकली बात यह है कि Bombay High court में जो जजेस की बेंच है उन्होंने कुछ लॉजिकल सवाल करे हैं एनटीए से। उन्होंने पूछा कि जब जेईई मेन जैसा एग्जाम आप ऑलरेडी करा रहे हो, जो कि ऑलरेडी एक क्वालिफाइंग एग्जाम है, तो फिर ये अलग से 75% एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखने की क्या ज़रूरत है? जब ऑलरेडी आप जेईई मेन एग्जाम करा रहे हो, जिसमें अगर बच्चा अच्छा स्कोर करता है तो ऑलरेडी वो एक क्वालिफाइंग एग्जाम है, तो एक और क्वालिफाइंग क्राइटेरिया रखने की क्या ज़रूरत है? तो ये सवाल यार मुझे भी काफ़ी लॉजिकल लगा एंड इस पे अभी एनटीए ने थोड़ा टाइम मांगा है कि थोड़ा सा टाइम हमें चाहिए, थोड़ा सा वक्त हमें चाहिए, इसका आंसर प्रॉपर वो लोग फाइल करेंगे। मेरे ख्याल से एफिडेविट पे पूरा प्रॉपर लिख के जो भी प्रोसीजर होता है उसके हिसाब से वो पूरा प्रॉपर अपना आंसर फाइल करेंगे। लेकिन उन्होंने ये भी बोला कि खाली 75% क्राइटेरिया नहीं है। एनटीए ने Bombay High court में ये भी बोला कि ऐसा नहीं कि खाली हम 75% क्राइटेरिया रखते हैं, अगर कोई भी बच्चा अपने रिस्पेक्टिव बोर्ड में टॉप 20 परसेंटाइल में आता है तो वो भी एलिजिबल है। अब यहाँ पे फिर से जो Bombay High court के जजेस थे उन्होंने एक एग्जाम्पल देते हुए क्वेश्चन करा, एक बच्ची का एग्जाम्पल दिया। एक बच्ची है जिसकी जेईई में ऑलरेडी 92 परसेंटाइल है, काफ़ी अच्छी परसेंटाइल है, जेईई एडवांस के लिए वो एलिजिबल है। तो अब वो जेईई एडवांस के लिए एलिजिबल है, बट एनटीए वालों ने बोला कि वो जेईई एडवांस अगर दे भी दे, अगर लेट से कि उसका जेईई एडवांस निकल भी जाए, तब भी उसको आईआईटी में सीट नहीं मिल सकता। क्यों? क्योंकि उसके बोर्ड एग्जाम में 73% है। तो अब यहाँ पे जो Bombay High court के जजेस है उन्होंने बोला कि यार फिर तो ये बहुत ज़्यादा बोर्ड स्पेसिफिक हो गया। अगर कोई बच्चा है जो लेट से गोवा बोर्ड में है, तो गोवा तो यार बहुत ही छोटा सा शहर है, वहाँ पे टॉप 20 परसेंटाइल में आना फिर भी आसान है। लेकिन अगर मान लो कोई जैसे महाराष्ट्र बोर्ड है, महाराष्ट्र बोर्ड में जो टॉप 20 परसेंटाइल भी अगर आप देख लेते हो तो वो 75% से ज़्यादा जाता है। टॉप 20 परसेंटाइल स्टूडेंट्स आप देखोगे तो वहाँ पे क्योंकि बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन है, बहुत ज़्यादा बच्चे हैं। तो आप ये कहना चाह रहे हो कि एक नेशनल लेवल जैसे एग्जाम में हम बोर्ड स्पेसिफिक अगर कोई गोवा का बच्चा है तो उसको हम ले लेंगे, बट कोई महाराष्ट्र का बच्चा है या कोई गुजरात का बच्चा है तो हम उसको नहीं लेंगे। तो ये तो बहुत ज़्यादा बोर्ड स्पेसिफिक हो गया। तो ये क्राइटेरिया का फिर तो कोई मतलब ही नहीं रह गया। टॉप 20 परसेंटाइल है वो तो वैसे भी बहुत ही गिने चुने स्टेट्स है जिनको ये बेनिफिट मिलता है, क्योंकि आपका 75% एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तो है ही।
Let us से कि टॉप ट्वेंटी परसेंटाइल में भी अगर बच्चा आता है, बट अगर वो कोई बड़े बड़े शहर में है, महाराष्ट्र जैसे या गुजरात जैसे, तो वहाँ पे जो टॉप ट्वेंटी परसेंटाइल जाता है वो तो सेवेंटी फाइव से भी ज़्यादा जाता है। तो ये कोई रिलैक्सेशन क्राइटेरिया तो हुआ ही नहीं। तो उन्होंने एनटीए से ये सवाल किया कि फिर ये इस, ये रिलैक्सेशन किस बात का है, इसमें तो कुछ रिलैक्स हुआ ही नहीं, ये तो कुछ कुछ बोर्ड्स के लिए हुआ, बट कुछ बोर्ड्स के लिए तो हुआ ही नहीं। तो बेसिकली इसका मतलब क्या है? तो यहाँ पे काफ़ी मेरे ख्याल से आ, वो बोलते हैं ना तर्क वितर्क, है ना, तो काफ़ी सारे पॉइंट्स दोनों तरफ से आए हैं। एंड मेरे ख्याल से मतलब जिस हिसाब से मैंने पूरा आर्टिकल पढ़ा और जिस जिस हिसाब से मैंने उसको इंटरप्रेट किया, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि लॉन्ग टर्म में परमानेंटली भी अगर सेवेंटी फाइव परसेंट क्राइटेरिया हट गया ना, तो भी कोई सरप्राइज वाली बात नहीं है, क्योंकि मेरे ख्याल से बहुत ही लॉजिकली इसको डिकोड करने की कोशिश करी जा रही है, है ना। मतलब बहुत कम टाइम ऐसा होता है जब कोर्ट के लिए रिस्पेक्ट आ जाता है अंदर से, ठीक है। तो डेफिनेटली यार मेरे ख्याल से काफ़ी सही डायरेक्शन में ये जा रहा है, तो मोस्ट प्रॉब्ली 75 परसेंट क्राइटेरिया तो हटेगा ही हटेगा, ठीक है। तो अब आप और अभी तक हटा नहीं है, बट यस मोस्ट प्रॉब्ली ऐसा चांसेस are there कि हट जाएगा, ठीक है। तो डेफिनेटली आप लोग अपनी तैयारी करते रहो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, अगर और भी कोई मेजर अपडेट आता है तो डेफिनेटली हम आपको बताते रहेंगे। लास्ट मिनट रिवीजन की जो पूरी प्लेलिस्ट है वो भी हमने डाल दी है, तो डेफिनेटली आप उसको डेफिनेटली करके जाना, क्योंकि बहुत सारे सवाल वहाँ से भी डायरेक्टली आ रहे हैं, ठीक है। तो रिवीजन अच्छे से करो, एग्जाम अच्छे से दो, एग्जाम पे फोकस करो, और 75 परसेंट क्राइटेरिया से अब मेरे ख्याल से कुछ बहुत ज़्यादा डरने वाली बात नहीं है, मोस्ट प्रॉब्ली वो हट जाना चाहिए। तो all the best and definitely अच्छे से पढ़ाई करो।